Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं संजना और आप देख रहे हैं Indian Glamour. सो अगर आपको भी करने हैं मेरे जितने लॉन्ग हेयर्स तो आप एकदम बिल्कुल सही जगह पे आए हो, क्योंकि मैं आज इस वीडियो में जो टेन टिप्स बताने वाली हूँ वो आपको कतई कोई भी नहीं बताने वाला, कोई भी नहीं मेरे अलावा। तो मैं आज ऐसे जो टेन टिप्स बताने वाली हूँ वो इतने यूज़फुल है क्योंकि वो यूज़ करेंगे तो आपके हेयर ज़रूर ग्रो करने वाले हैं। तो जल्दी से जाके अपने बालों को नाप लो कितने इंचेस के हैं, और एक महीने बाद आपको नापना है कि आपके हेयर्स कितने इंचेस के हैं। ये सारे बेसिक टिप्स को अगर आप फॉलो कर लेंगे ना तो आपके बाल ग्रो करने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो जल्दी से जाके आपको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन के ऑल पर क्लिक करना है। तो वीडियो चालू करते हैं, let's get started. तो गाइज, Hair वॉश करने से पहले एक घंटे पहले आपको कोई भी डी I Y अपने Hair पे ज़रूर लगाना है, क्योंकि अपने बालों से आपके स्कैल्प से ही सारे प्रॉब्लम चालू होते हैं, इसलिए आपको आपके स्कैल्प पे ही डी I Y लगाना है। अगर मुझे पूछेंगे तो मैं कोई भी कोकोनट ऑयल ले लेती हूँ, किसी भी ब्रांड का हो, not problem. तो वो ऑयल लेना है जो आप आपके बालों पे लगाते हो, और उस ऑयल में आपको two tablespoon aloe vera gel डाल देना है और आपके स्कैल्प पे अप्लाई करना है। अगर आप पूछेंगे तो आप पौधे का भी ले सकते हो या फिर ब्रांड का भी ले सकते हो। अगर पौधे का लेंगे तो और भी ज़्यादा बेनिफिट्स आपको देखने मिलेंगे। अगर आपके पास विटामिन ई कैप्सूल है तो आप वो भी डाल सकते हो, एक विटामिन ई कैप्सूल, क्योंकि वो आपके बालों के मॉइस्चराइज करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो गाइस, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उठने के बाद उनको Hair वॉश करने हैं तो वो बिना कॉम करे ही Hair वॉश करने चले जाते हैं। तो इससे क्या होता है, बालों में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गुंथ रहती है और ऑलरेडी Hair वॉश करने के बाद और भी ज़्यादा गुंथ हो जाती है और उनको सॉल्व करने में बहुत सारे हेयर्स टूटते हैं हेयर्स टूटते हैं, इसलिए आपके बाल कम होते हैं और आपके बालों की Growth कम हो जाती है और बहुत पतले हो जाते हैं। इसलिए आपको करना ये है कि Hair वॉश करने से पहले आपके बालों के टू सेक्शन करना है, फिर आपको Hair वॉश करना है दोनों साइड से अच्छे से। इससे क्या होगा, कॉम करना है, और इससे क्या होगा कि आपके बालों में गुंथ कम होगी और गुंथ कम होने से वजह से आप जब नहा के निकलेंगे और अपने बाल सॉल्व करेंगे तो बाल बहुत कम टूटेंगे, इसलिए आपके हेयर्स बहुत ही जल्दी ग्रो करने देखने मिलेंगे। बहुत से लोग हैं कि Shampoo डायरेक्ट रूखे सूखे बालों पे अप्लाई कर देते हैं और Shampoo में बहुत से केमिकल्स होते हैं, उनका कांटेक्ट डायरेक्टली आपके स्कैल्प से होता है, तो आपको बाल झड़ने जैसे रीजंस आपको देखने मिलते हैं। तो इसलिए आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले आपके हेयर्स को अच्छे तरीके से वाटर से गीला कर लेना है, फिर आपको Shampoo लगा सकते हो।
अगर मुझसे पूछेंगे कि मैं कैसे अपने बालों पे Shampoo अप्लाई करती हूँ, तो मैं सबसे पहले वाटर ले लेती हूँ जग में या फिर मग में और उसमें Shampoo मिक्स करके एंड then अपने बालों पे अप्लाई करती हूँ। इससे क्या होता है कि अपने बालों के साथ डायरेक्टली कांटेक्ट नहीं होता है और हेयर प्रॉब्लम्स की बहुत सारे रीजंस कम हो जाते हैं। बहुत से जन क्या करते हैं, जब हेयर वॉश करने के लिए जाते हैं तो एक बार हेयर वॉश करते ही है, पर दूसरी बार भी सेकेंड टाइम पे भी बालों को Shampoo अप्लाई कर देते हैं, सोचते हैं कि मेरे हेयर्स और भी अच्छे क्लीन हो जाएंगे, चमक जाएंगे। तो ये तरीका बिल्कुल भी गलत है, ये आपको बिल्कुल भी फॉलो नहीं करना है। आपको सिर्फ एक बार ही आपको अच्छे से हेयर वॉश करना है। अगर आप सेकेंड टाइम पे भी अगर आप आपके हेयर्स पे Shampoo अप्लाई करते हो तो आपके स्किन में जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है, एक्स्ट्रा मॉइस्चराइजर है, वो भी निकल जाता है, जो कि आपके स्कैल्प को बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो आपको सेकेंड टाइम पे भी आपको अप्लाई नहीं करना है। अगर आपकी ये आदत है तो आज के बाद ये आदत छोड़ दो, नहीं तो आपके बालों में Dandruff जैसे ज़्यादा रीजंस आपको देखने मिलेंगे। बहुत से लोग क्या करते हैं, अभी लॉकडाउन चले, लॉकडाउन में तो और भी लेजीपन आ गया है, दो दो दिन अपने बालों को कॉम नहीं कर रहे, ऐसे ही जूड़ा बांध के ऊपर डाल दे रहे और बाकी का काम बिंदास कर रहे। तो गाइज नहीं, आप जितना बॉडी क्लीन रखते हो उतना हेयर्स भी क्लीन रखने की आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि वो भी बॉडी का ही पार्ट है। अगर आपको हेयर लॉन्ग करने हैं तो ये आपको ज़रूर ट्राई करना है। तो सबसे पहले मैं सुबह उठते के साथ अपने बालों को कॉम करती हूँ, फिर मेरा डेली रूटीन चालू होता है। और इसके बाद मैं रात को सोते समय भी अपने बालों को कॉम कर लेती हूँ, क्योंकि पूरा दिन मैंने बाल को कॉम नहीं किया होता है, डायरेक्ट सुबह किया होता है, इसलिए मैं मैं रात को भी अपने बालों को कॉम करके सोती हूँ। और सोने के बाद मैं सिर्फ फिर से सुबह उठती हूँ तो बालों में ज़्यादा गुंथ मेरे को नहीं मिलती, और जब मैं बाल को कॉम करती हूँ तो गुंथ ना होने के कारण मेरे बाल कम टूटते हैं, इसलिए मेरे हेयर्स जल्दी ग्रो होते हैं और बाल भी ठीक रहते हैं। तो आपको भी ये ट्रिक ज़रूर ट्राई करनी है। अगर आप ऐसे करते हो तो आपको दिन में दो बार तो भी हेयर को कॉम करना है, तो ये ट्रिक ज़रूर ट्राई करना। ये वाली टिप जो है ना, ये मेरे व्यूवर्स को ज़रूर पता होगी, क्योंकि ये ये वाली टिप मैं हर वीडियोस में बताते रहती हूँ। अगर आप नए हो तो फिर भी मैं आपके लिए बता देती हूँ कि ये वाली ट्रिक आपको ज़रूर ट्राई करनी है, क्योंकि यही ट्रिक है जो आपके बालों को दो गुना ज़्यादा बढ़ने में मदद करने वाली है। तो ये ट्रिक ये है कि आपको रोज़ डेली फाइव मिनट्स तो भी बैंड होके अपने बालों को थोड़ा एक्सरसाइज करना है। एक्सरसाइज एकदम सिंपल है, बस आपको बैंड होके बैठ जाओ या फिर बैंड होके लेट जाओ, बस इतना ही सिंपल करना है। इससे क्या होता है, आपके बॉडी का जो भी ब्लड सर्कुलेशन है वो आपके बालों तक पहुंचता है, इसलिए आपके बाल दो गुना तेजी से बढ़ना चालू होता है। तो ये वाली ट्रिक आपको ज़रूर फॉलो करनी है।
बहुत से लोग क्या करते हैं, सिर्फ अपने स्कैल्प पे ही ऑयल लगाते हैं और स्कैल्प के नीचे के लेंथ पे ऑयल लगाना भूल जाते हैं, जो बहुत गलत बात है। तो गाइस क्योंकि आपके बालों के इधर तलक तो भी आपको मॉइस्चराइज़र मिल जाते हैं, पर बालों के नीचे के साइड मॉइस्चराइज बिल्कुल भी नहीं मिलता है, इसलिए आपको बालों के नीचे के लेंथ पे भी ऑयल उतना ही लगाना ज़रूरी है जितना आपके स्कैल्प पे। तो गाइज आज से अगर आप नहीं लगा रहे थे तो आज से आप नीचे के लेंथ पे भी ऑयल लगाना चालू कर दो। तो गाइज ये वाली जो टिप है ना, ये नोटिस करने वाली है, क्योंकि बहुत से लोग डेली रूटीन में भी बाल को एकदम ओपन कर देते, खुले छोड़ देते हैं, जो होगा वो होगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि धूल मिट्टी प्रदूषण जो भी है आपके डर्ट्स आपके बालों पे बैठते रहते हैं, बाल एकदम गंदे हो जाते हैं। तो इसलिए आपको आपके बालों को ना एक तो चोटी तो भी डालनी है, पोनी डालनी है या फिर बन डालना है, इसमें से आप कुछ भी करो पर बालों को खुला मत रखो डेली रूटीन में। अगर वेकेशन है, फंक्शन है तो आप ओपन रख सकते हो, पर प्लीज़ डेली रूटीन में बिल्कुल भी मत रखो। और इससे गुंथ भी ज़्यादा होती है, तो बताया ही है, सॉल्व करने में हेयर्स टूट जाते हैं, फिर आपके बाल कम हो जाते हैं, फिर प्रॉब्लम होती है। तो गाइज ये ज़रूर करना है आपको, आपके हेयर्स बांध के ही रखना है। बहुत जन क्या करते हैं कि नहा के आते हैं और नहाने के बाद ना अपने बाल गीले रहते हैं तो मस्त हेयर ड्रायर उठाते हैं और अपने बालों पे लगाना चालू कर देते, लहराते लहराते, पर उनको क्या पता उनके हेयर्स का मॉइस्चराइज़र कहाँ ना कहाँ खो रहा है, उनके रेशम जैसे बाल खराब हो रहे हैं हेयर ड्रायर के गर्म हीट से। तो आपको भी हेयर ड्रायर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, उसके निकलते गर्म हीट से आपके बालों का मॉइस्चराइज़र खो जाता है, कमकुवत हो जाता है, जल्दी टूट जाता है, इसलिए आपको हेयर ड्रायर यूज़ नहीं करना है, अवॉइड करना है। कभी कभी अगर जल्दी हो रही है तो आप कर सकते हो, पर डेली रूटीन में आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो गाइज ये थे आज के टेन टिप्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो और जिनको भी Hair की प्रॉब्लम है उनको ये फॉलो करो। और ये टिप्स लड़कों के लिए भी लागू है और लड़कियों के लिए भी लागू है। तो गाइज अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो जल्दी से जाके लाइक करो, शेयर करो, subscribe करो, बेल आइकॉन को भी ऑल पे क्लिक करना है, तो मेरी आने वाली वीडियो आपकी यूट्यूब पेज पे ज़रूर आएगी। तो मैं ऐसे ही लॉन्ग हेयर्स के बारे में बताते रहती हूँ। तो चलो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।